नमस्कार, मैं हूँ अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं TV twenty news. TV twenty news आपके क्षेत्रों की पल पल की खबरें आपको समय समय पर उपलब्ध कराते रहता है। बने रहिए हमारे साथ। अब शुरुआत करते हैं खबरों का सिलसिला।
अयोध्या में 21 जून 2021 को विश्व योग दिवस के अवसर पर आयोजित दिव्य योग साधना कुंभ में क्षेत्र के कटोही ग्राम निवासी श्रवण कुमार यादव पुत्र उमाकांत यादव ने एक हस्त मयूर आसन में विश्व रिकॉर्ड बनाकर पूरे क्षेत्र का सम्मान बढ़ाया। बता दें कि श्रवण कुमार यादव ने 2018 में सिद्धार्थनगर में आयोजित योग के कार्यक्रम में सुप्त गर्भासन जो दो घंटे 22 मिनट तक लगातार करके विश्व कीर्तिमान स्थापित किया था और इनका नाम golden book of world record में अंकित किया गया। श्रवण कुमार ने 2008 में पहली बार जूनियर हाई स्कूल भगवानपुर में कक्षा आठ से ही योग करना प्रारंभ किया, परंतु 2013 से लगन पूर्वक घर पर ही योग करते रहे। फेसबुक की महिला मित्र योग गुरु याक फ्लोरेंस, जो कि यूरोप की रहने वाली थी, उससे प्रेरित होकर पूरे लगन से योग करना शुरू किया। इनकी मेहनत ने इनको 2015 में योग गुरु के रूप में स्थापित कर दिया और यह तभी से देश के विभिन्न हिस्सों में योग सिखाने के लिए बुलावा आने पर जाने लगे। श्रवण कुमार योग के साथ साथ इलाहाबाद में रहकर सिविल सर्विस की तैयारी भी करते हैं। इस समय कोरोना काल में आपदा को अवसर में बदलकर घर पर ही ऑनलाइन योगा क्लास का संचालन करते हैं, जिसे देश के विभिन्न राज्यों के साथ ही विदेशों से भी लोग जुड़कर स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर रहे हैं। श्रवण कुमार अपनी लगन और कर्मठता के बल पर लगातार नए नए कीर्तिमान स्थापित कर रहे हैं। ग्रामीण परिवेश में रहने वाले श्रवण कुमार के पिता एक किसान तो माता गृहिणी है। इनके बड़े भाई रोडवेज विभाग में कार्यरत हैं। इनके पास दो छोटी बहन भी है। इनके विश्व रिकॉर्ड स्थापित करने की सूचना पाकर बधाई देने वालों का तांता लगा हुआ है। वही पूरे क्षेत्र में खुशी का माहौल व्याप्त है। श्रवण कुमार यादव ने अपनी सफलता का सारा श्रेय अपने माता पिता को दिया। उन्होंने बताया कि माता पिता के प्यार और स्नेह की बदौलत ही मुझे यह सम्मान प्राप्त हुआ है। आइए सुनाते हैं कि TV20 NEWS से हुई बातचीत में श्रवण कुमार यादव ने क्या कुछ कहा।
नाम और आपने गोल्डन वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड में आपने अपना नाम दर्ज किया। किस योग में आपने किया है और कितने का रिकॉर्ड है इसके बारे में बताइए।
जी, मेरा नाम श्रवण कुमार यादव है और मैंने 2018 में golden book of world record में अपना नाम दर्ज कराया और आसन का नाम था सुप्त गर्भासन, जिसमें कि दोनों पैरों को सिर के पीछे रखा जाता है और उसमें होल्ड किया था दो घंटे और 22 मिनट तक। तो वह है 2018 में बना और अभी रिसेंटली में 2021 में तो योग दिवस के अवसर पे बना है वो सात मिनट का एक हस्त मयूरासन का रिकॉर्ड बना है, जिसमें एक हस्त पे पूरे शरीर को लेकर के बैलेंस किया जाता है।
ये कहाँ पे ये हुआ था योगासन यहाँ पे आपको मिला?
पिछली बार सिद्धार्थनगर में आयोजन हुआ था 2018 में, जब मेरा पहला वर्ल्ड रिकॉर्ड बना था और इस बार का आयोजन अयोध्या में हुआ था।
आपको ये योग करने का कहाँ से मिला? आपने कहाँ से सीखना स्टार्ट किया इसको?
जी, बचपन में जब मैं 2008 में आठवीं क्लास में था, उसी समय मेरे टीचर भी थे और उन्होंने पहली बार योग को वहाँ पे प्रेजेंट किया तो मुझे लगा कि कैसे कोई अपने सिर के बल खड़े हो सकता है। तो शीर्षासन करके उन्होंने दिखाया तो मेरे मन में आया कि हम भी करेंगे इसको। तो पहले तो मैंने इसको एज ए मतलब एक खेल के तौर पे देखा था, लेकिन बाद में जब करने लगे तो समझ में आया कि योग एक खेल नहीं है, योग एक विधा है और एक विद्या है।
आपने अपना इतना वर्ल्ड रिकॉर्ड में बुक में नाम अपना दर्ज कराया है, इसका श्रेय आप किसको देना चाहेंगे?
इसका श्रेय अपने माता पिता को देना चाहते हैं, जो घर में एक मतलब लकीर से हट के जो काम हमने करना चाहा उसके प्रति हमेशा प्रेरित किया और कभी इसमें कोई बाधा नहीं बने, ना कोई रुकावट ही किया उन्होंने, और हमेशा प्रमोट करते।